अगर आप शोशन से शोशन को काटेंगे तो शोशन मर्टिप्लाए हुगा वो कम कभी ने हो प्रेंगा जो मूवमेंट हिंदुस्तान के इतिहास का सबसे बड़ा मूवमेंट था वो दलिप मूवमेंट और वो समय अबूर नहीं यह बात मान लिजिए आप जब इस व्यवस्था का मुख्य इसना भी हम सुंगे के रास्ते पर सीधे ही ना उत्र है पहले प्रशाशन को उसकी सूचना दे दे और यदि आपके सामने ऐसी घटना हो जाती है तो फिर आप पीछे भी ना हटा है कि प्रशाशन को आप में सूचना दे चुके है कि ऐसी घटना हो चुकी है बाबा साहब बंबिट करने समिधान लिखा तो हमें भी कानूर नियों से चलना चाहिए क्योंकि जब मेरे उपर कोई बात आ गई तो मुझे अपनी जीवन की रक्षा का इद्गार समिधान ने दिया है जो कि मेरा लीगल राइड है साथियों बहुत सारी बात है आज के समय में कि राजनीताओं से संब्ल दे कि राजनीताओं को आफिर हुआ क्या है आप धरतपूर में देखिए आप दिवी में देखिए भरतपूर का योधारन लीजे पिशी पिशली बार बजट आया और भरतपूर की सड़के बैनर चित सब्सक्राइब का भी काम आज तक घंपूर में नहीं हुआ अगर इतने बैनर और इतने कोस्टर से जो राशी इखटा हुई है उसी राशी को जो उसमें खर्चा हुआ एक बार आप राजनीताओं प्रकाव में देता है डाही लाग रुप्या लगता है आप दोजाना दे अगर उस पैसे को खर्च कर दे दे तो शायर भरत्पूर की खाया पनट हो जाती परनटु ऐसा नहीं होता सिफ भरत्पूर तो अबार अधिया है एक एक जाम्पल के तौर पर यह हैं क्यों हो रहा है इसके होने का प्राक्मिक कारण है कि यह जो राजनेता है यह राजनेता चंता के साथ अपना कनेक्ट इस्ताफित नहीं करते हैं कि इनके एहम राजशाही की मानसित्ता में आज भी भरे हुए हैं इन नेताओं के सामने चाहे वो जाटवर्द का विक्ति हो चाहे वो भीम समाज का विक्ति हो सब के सब धड़ित हैं यह आप मानलीजी यह सोन सब ल पड़ा हुआ दिखाई देगा और यह जो सब दलित हैं इस वास्मिताओं की नजर में यह सब सब भागीस यहां भी कमाई हत्यार का बन रहा है प्रांस में बन रहा है अमेरिका में बन रहा है वो सारे हध्यार उठाकर वो आपको देदेंगे आप लड़ते रहो एक तीर से दो शिकार रूस मजबूत हो रहा था नबे के दशक में रश्या तूड़ गया और उसके बाद में एक एक करके चोटे-चोटे उनकों में बढ़ गया आज रूस एक ताकत की रूप में पुने अबर रहा है अगर आप दस साल का इत्यास देखे तो वापस से चाहे आप देख लीजे आज परत्पुर में आप देखे कोई बिरोक्रेट आया कुमार महसबा प्रजापती महसबा जाकर महसबा रहकर महसबा समयरेगी यह कमसे होने लगा इसकी इसासत के तरी और उसका स्वागत जातिवत खापे करेंगी यह तो इंत्रहा है विभेज यह तो मशीनरी है जो गवर्मेंट मशीनरी है उसको दुर्प्योग की यह नहीं होना चाहिए चाहिए वो कोई भी हो आज से कर आप दस्तार पहले देखें तो ऐसा नहीं होता आज मुक्यमंत्री भी यह किसी को बुला रहा है कुमार महसबा आएगी जाटो महसबा आएगी यह किसी जाती को बड़ा करने की बात नहीं कई उनका प्लिटक चैयंता इस शौक्शन्टारी व्यवस्ता पर जो जाती जद्मिन्य कouleख से जन्मिन्य है जी आसे करने फोकशन्य यह ब्छकामëहरे हैं और ऐसे नोसी के रोग मन ज्रों से आगर जातीगत वित्वयश पह्णाने की कोष़्िश करतें अगर आप स्य जातीगत कआंएr तो मैं रहला वित्तत कर दंद के तो पाम को क्लिकाए नि नियुकर वो कम सिर्फ तब हो सकता है जब आप जूल कारणों पर प्रहार करें और इन मूल कारणों पर प्रहार करने का वीड़ा बाबा साथ अम्मेट करने हो खाया और आज की जो हमारी वापीडिये वो कमोबेश बहुत बहुतर तरीके से काम कर लिए और दस पांच प्रितिशत हमारे समाज के पास अगर एक मादर शक्ति है इन सारी चीजों से अबरने की और अपने समाज को वापस उसके दौरब तक पहुँचाने की तो है स्वैम की तर्क्की करना शुद की भलाई करना समाज को बहुठर रास्ते पट ले जाना ना कि दूसरे समाज से लड़ाई के रास्ते देखा साथियों बारती जी ने कहा था शायद मैंने उसका तीक्रवण कर लिया समय का बोलने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं आप सब लोग यहां आये हैं पहली बात तो अच्छी संख्या रहा है उसके लिए बहुत बहुत बढ़ाई दूसरी बात एक बहुत ही मैं तो नथी सिंग्जी को निवन दिन करूंगा कि ऐसी और लेल जी के हाथ में है कमान कि आप ऐसी मिटी लगाता है जो कि राजनीती से कुछ अलब हो जो संग्ठनाक्मत गुद्धों से लिए अलब हो सिर्फ सामाजिक चिंतर और उनके सरवकारों से संब्ढ़ भरतपूर इस राजस्थान की प्राणवायू बन सकता है दिशा दे सकता है क्योंकि भरतपूर ने पहले भी दिशा दिये जैसा कि आप लोगों को पता है यद भी उसका उधारन देना शायर समिचीन नहीं होगा कि सामाजिक तानवाना यहां का एश्था पर फिर भी भरतपूर ऐसा क कर चुका है और भरतपूर आगे भी कर सकता है यदि हम एक दिशा में अपने प्रयासों को आगे ले जाए और वो दिशा है जामाजिक समरस्ता की उन्नती की और एक दूसरे के हला करने मेरा तो यहीं आप सब रोखों से निविदन है कि जहां भी अतिवादी शक्तिया है उ उन अधिवादी शक्तियों की हमारे समाज में भी कहीं कोई जगा नहीं है आज के समय में आप पिछले 30 साल का इतियास पुखा कर देखें दो अप्रेल का जो मूमेंट हिंदुस्तान के इतियास का सबसे बड़ा मूमेंट था वो दलिक मूमेंट था जितने भी आप चाहे आप फश्रीमंदवाग में पे देखें बुजराथ पे आप देखें चाहे आप राजिस्तान पे देखें सबकों पे आप जो भी नजर आएंगे सिर्फ और सिर्फ दलिक और आदिवसी नजर थे उसका कारण ये है कि अपने अधिकारों के लिए बहुत बड़ा एक माहौल पैदा करने की कोशिश करते हैं कि पांच लोगों को हमने लाभानवित कर दिया तस लोगों को यह बात तैमानिए आप यह बात तैमानिए जब हम एक मुकाम पर कहुँद जाएंगे तो आपको यह उद्वरण देना भी बंद कर देंगे जैसे अंत कि लिए में uh जिन लोगों के वोडनिं नहीं मिले उनलोगों मैं यह कहा कि हमने तो चार कईबिनेट मंत्री जलितों के बना दिये कि प्सकार अधील के तीम रेस्गार आप उपर कि अग्युप गश्राटों पर निया नहीं मात्र चार कैबिनेट मंत्री बनाने के बाद आप ऐसा कहते हैं कि पूरे राजस्थान दर बोर्ड, होडिंग और सम्मान से हम सब लोग आपको लबाद दिया आज आज आपने कैबिनेट मंत्री भी बनाया है बस विश्तिती मुझे बता है कि कैसे कबिनेट मंत्री बनाया है आप ने आज पीड़लू डिपाट्मेंट सबसे रिच पाट्मेंट में काउंट होता है हमारे मंत्री के पास आप लगी होती है वो भीड नहीं आप पद भी दे देते हैं आप दमाव में आकर आप उत्रफिदेश के चुनाव के दमाव में आपको वोट लेना है आप पद देते हैं पर आप ताकत नहीं देते अब वो समय दूर नहीं है जब आपको पद भी देना पड़ेगा ताकत भी देना पड़ेगा